इस्टोलाजी सिंप्लिफैड में आपका स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं कि जो NLP है इसका जो के नीरो भाषाई प्रोग्रामिंग को बोला जाता है तो यह कैसे काम करता है इसके बारे में और यह क्या है इसके बारे में हमने बात करेंगे तो इस प्योग होता है यह जो आपके विचार है जो वस्त्विक विचार है उनको शकारत्मक रूह देने का काम किया जाता है यह समझना यह होता है कि जो हमारा मस्तिक हैं बहुती सकतिशाली होता है और यह जो प्रोग्राम करते हैं इसमें आपके जो मांसिक्ता है उसका उप्योग करके जीवन को बदलने के प्रत्न किया जाता है तो इस तरह से टक्निके होती हैं जो कि आपको जो भी इसके कोचिंग करते हैं वो तक्निके हैं आपको बता देंगे अगर उस तक्निकों का उप्योग करते हुए हैं आप NLP में जाओगे तो यह जो मुद्दे होते हैं इन छेतरों में इनको लगाए जा सकता है जैसे उत्पादन बढ़ाना है उसमें NLP का उप्योग करेंगे फिर हमारा जो यक्तिकत कोशल है उस पर काम करता है यह आपके जो अठके हुए है कोई मैसुस की पुरानी घटना है उसको सुदाने में मदद करता है और आपकी जो आदते हैं वो अच्छी आदते बनाने का कारे करता है तो इस तरह से आपका इसका हम हम उप्योग करेंगे एनल एलेन एलेन पी विका जो प्योग करते हैं उसमें जो मान्शिक स्वास्त है उसमें समस्याओं का जो उप्चार किया जाता है तो जो है कि जैसे कि आवसाद है चिंता और तणाव रहता है डर रहता भै रहता है जो मादक होतों है बादक का सेवन करते हैं इस सबमें हम एंशुकोर पाराज करकर सुधार लाते हैं ऊए जो तकनिक है यह एकंतर हमारे मन प्रोब आशाई प्रोग्रामिंग की तक्नीकों से हम जीओन में लागू करते हैं तो एनलपी से आपको क्या-क्या लाब हो सकते हैं किस पकार से लाब प्राप्ट कर सकते हैं तो यह जो तक्नीके हैं जो आपके आपके उपर कार्य करती है जैसे चात्रों के लिए इस तरह की टेकनिक लेके आपको उसकी मदद करेंगे के मदद करेंगे आपके क्रात्रगों के लिए मदद करेंगे तो यह अपने जीवन में इन चीजों का अभ्यास करके यह अपनाया जाता है और अपने ईसाब से अच्छे मनोव जो आपको विचार है उनको भदलते हैं उनको बदलते हैं इस में अच्छा लाप देते हैं और अपने जीवन में ये बहुत फायदा करते हैं तो बहुत सी तक्निके हैं जो कि कोच आपको आपके बताएगा और उससे आपको उसका लाप प्राप्ट होगा तो जो इससे जो अपना यवार को पैचानने के बात कही गई इसमें और उसों आपको आपको अच्छे प्राप्ट होंगे आपकी सूच को सकालातमख करके आपको में परवर्तन लाने की कुशिक की जाएगी और जो भी है उसको आपको दोराएगे उस तेक्निक उंपराप्ट toolbox होगा तो इस तरह से बहुत सी तक्निके बताई गई है जो कि आपको को बत आएगा और उनका पोस्का कैसे आप उपयोग करेंगे और आपको उसका कैसा लाब प्राप्त होगा यह सब बताया जाता है तो यह इसमें जो कुछ निवरो बादशा की जो प्रोग्रामिंग के हैं कुछ लाब इस पकार से हो सकते हैं जैसे कि अपने जो देश हैं मुल्य हैं पेना हैं उनसे जूड़ने की कोशिस करेगा आपके स्वास को ठीक करेगा और खुश्याली में सुधार करेगा वो आपके मानसिकता को ठीक करेगा आपके यवार को ठीक करेगा आप में विश्वास पैदा करेगा आपके केरियर और इसा में संतुस्टी परदान करेगा की चीजों में आपको संतुष्टा प्राप्त होगी और उसके तरफ आपका जुकाओ बढ़ेगा ऐसी यह निरो भाशाई प्रोग्राइम तकनिक का उपयोग करके आपको खुद को भी लाब होगा और दुसरों को भी आप अपनी रंडिती से लाब पहुचाने की कोशिज करो होगे तो यह अच्छी टेकनिक है। आप अपनी जीवन में लाके आप ना सुधार कर सकते हैं और इसको आप प्रशिशन ले सकते हैं कोचिंग ले सकते हैं और सभी तरके इसके आपकी जो लाभानतित क्या होंगे आप इस तक्निक से निमलिकित लाभ हो सकते हैं आपके नेतरत जो चंता बढ़ेगी आपका जो कम्मुकेशन इसके लिए उसमें अच्छा पदान करेगा आपका जो लचीलापन आएगा आप में और आपके जो सकारत्मक का प्रभाव बढ़ेगा आपका कोशल बढ़ेगा आपके बाहनात्मक जो बुद्धि मता है उसमें विस्तार पैदा करेगा आपका जो लचिलापन लाएगा आपके मांसिक्ता में यहवार में और जो आपके कोशल है उसको बढ़ाएगा आपके रिष्टियों में सुधार लाएगा इस तरह से आप NLP का लाब उठा सकते हैं और जो इसमें प्रामर्स, चिकिशा, पेशेवर, एक्तिकत जीवन पर लोग कैसे कर सकते हैं इसको शुरू करने के लिए आप एक अच्छा प्रचिशन खोजें पाठकरम खोजें और इसमें आप जाके मिलें और इसका लाब उठाएं तो आज हमने जो बात की कि कि नीरो बासाई प्रोग्रामिंग को आपके जीवन में कैसा ला सकते हैं क्या ला जीवन अपना सकते हैं तो यह स्वादल सी जानकारी हमने एनलपी के बारे में दी है तो आप जरूर आपको इसका समझ में आया होगा और आपको अगर यह अच्छे वीडियो लग रहे हैं हमाई चैनल का इस्ट्राइस इंप्लिफाइट पर वीडियों का भी अलाब है तो आप अपने वार्टसअप ग्रूप में अपने लोगों में इसको जरूर वीडियो को भेजिए जिससे कि उनको भी इसका लाप प्राप्त हो सके है अपने आमारी चैनल को अगर सब्काइब नहीं किया तो जरूर सब्काइब कैजिए और वीडियो अच्छा लगा हौ तो जरूब लाइक और शेर कीजिए आपने हमाई चैनल को सब्क्राइब किया वीडियो को लाइक किया शेर किया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार